हेई गाइस वेल्कम दे अक्सेट टूरिल चैनल और आज हम बात करें कैसे आप अपने सारे डाटा, टैब्स, रिबन को एक की से एक्सप्लोर कर सकते हैं नविकेट कर सकते हैं किस से शिरफ एक की सिस का नाम है आल्ट की जो कि आपके कीबोर्ड में होती है और बिना माउस के आप सारे कुछ नविकेट कर सकते हैं सारे इंसर्ट टेबल कर सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं बिना माउस को यूस किये कैसे कर सकते हैं आप इस वीडियो को देखते रहे हैं अगर अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए क्योंकि हर हफते एक new tips and tricks आने वाला है और एक पूर एक्सल का कोर्स हम तियार कर रहे हैं सिर्फ आपके लिए और free और हिंदी में तो यह जो है हमारे demo data है जो मैंने काफी frequently use करता है तो अपनी वीडियो में ID, first name, last name, join dates and sales समझे कि अगर हमने कैसे हम कैसे इसको navigate navigate कर सकते हैं जैसे कि हमने इस पूरे का हमने format चेंज करना है तो control प्लस से दबागे हम पूरा select कर लेंगे अपना table और table दुआने के बाद हम hold करके रखेंगे alt key alt key hold करने के बाद आप देख रहे हो कि यह सारे numbers वारा आगे हैं letters आगे हैं f h n j i right तो हम इसके बाद करेंगे home पर जाएंगे h h पर click करके हमने इसका font change करना है font चेंज करने का कौन सा key है f right ff key है तो हम वो दबाएंगे तो यहां पर आगे हमारा font तो यहां पर हम drop down list में जाएंगे और font select करेंगे font select करने ले आप alt key अपने हटा सकते हैं और यह font select करने के बाद like this alert display मैं select कर रहा हूं उसके बाद enter कर लेज़े right तो आपका पूरा font select हो जाएगा right और आप easily navigate कर सकते हैं अगर आपने navigation shortcuts नहीं देखे हैं तो उसकी वीडियो देख लीजिए link आपको description में मिल जाएगा तो यह था एक example सोचिए अगर हम मैंने एक और लेवल हम बढ़ा देते हैं सोचिए हमने यहां पर joint date को मतलब data validation करना है इस पर drop down list हमने बनानी है जो कि हमने पिछले वीडियो पर मनाई थी तो कैसे कर सकते हैं उसको हम सिधा alt को press करके रखेंगे तो हमारे यहां पर keys reveal हो जाएंगी सब tabs में तो हमने data validation करना है data validation कौन से tab में होता है data tab में तो data tab कौन सा है alt key को हम दबा कर ही रखेंगे और इसके बाद a को select करेंगे alt key को हमने छोड़ना नहीं है उसके बाद यहां पर data validation कौन से alphabet पर आता है V तो V भी alt key के दबाने से ही होगा alt key दबाते रही है और V select कीज़े तो V के अंडर जो जितनी भी सारी keys है वह कहा है data validation, circle, invalid data, etc. तो यहां पर जो हमने select करना है वह करना है सिरफ data validation को data validation की जो option है वह कौन सी है V तो हम alt को दबा के रखेंगे और V को select करेंगे तो select करने के वाद यहां पर हम alt को छोड़ देंगे यहां पर हम जो values है वो तो यहां पर हमारी जो values है यह हम navigate कर सकते हैं तो यह था कैसे आप सिरफ अपनी alt key से सारा कुछ navigate कर सकते हैं फिर हम alt key से simply कर सकते हैं without अपना mouse touch के पगार वो कैसे करें control plus A दबाएंगे और उसके बाद alt key को press करके रखेंगे फिर हम home पर जाएंगे home का क्या alphabet है H, alphabet के बाद हम format as table करेंगे तो format as table का क्या option है T, तो T में आप देख सकते हैं कितना कुछ already available है और उसको हम अपनी keys से जैसे कि drop down keys होती है open नीचे उसे हम select करके जो हमें अच्छा लग रहा वो करके जैसे कि मैं यह करूंगा और उसके बाद कर दूंगा enter तो हमारा यह सारा कुछ select हो जाएगा without entering our without touching our mouse hope आपको यह समझाएगो कैसे आप अपना पूरा ribbon data और सारा कुछ navigate कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक key से उसका क्या क्या नाम है alt key तो और की course दबा के रखे और अपने alphabet चूस किजिए अपना टूल चूस किजिए अपना टैब चूस कि लिए जो करना चाहते हैं वो करिए without touching your mouse इससे हमारी productivity भी बढ़ती है और हमारा efficiency है काम की वह बहुत बढ़ती है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो यह टिप पसंद आया हो तो जरूर लाइक कीजिएगा शेर जरूर कीजिएगा अपने friends के साथ उनको भी मदद मिलें अगली वीडियो के तक धन्यवाद हम नदी है तक हाँ खर लाद के आपने एकिजएग के तक हो आपया है है